muhammad gauri भारत में प्रवेश के साथ अलबेरुनी को अपने साथ लाया था। बाद में उसने कन्नौज की स्थिति का सविस्तार वर्णन अपनी पुस्तक में किया है। कन्नौज पर्वतों और समुद्र के मध्य, ठंडे और गर्म प्रान्तों के बीच, भारत के पूर्वी और पश्चिमी सीमांत प्रदेशों के मध्य में स्थित है। पूर्व में कन्नौज राजनैतिक दृष्टि से शूरवीर राजाओं का निवास रहा है। कन्नौज गंगा के पश्चिम में एक बहुत बड़ा शहर है, परंतु राजधानी के यहाँ से उठकर बारी नगर में चले जाने पर इसका एक बहुत बड़ा भाग खंडहर पड़ा है। विधि की विडंबना देखिए, आज भी ये खंडहर पूर्णतः खंडित उबड़ खाबड़ मरणासन्न स्थिति में रौंदा जा रहा है। हिन्दू राष्ट्र का स्वर्णिम इतिहास इसमें दबा पड़ा है। एक बार इसकी खुदाई की गई थी। इसमें गुप्तकाल से लेकर बारहवीं शताब्दी की सामग्री प्राप्त हुई थी, जो शायद कन्नौज म्यूजियम में रखी होगी। हम जिस खंडहर की बात कर रहे हैं वह सम्राट जयचंद्र देव का किला था। सन एक एक सात शून्य एक एक नौ चार ई शून्य तक गहड़वाल वंश का किला हुआ करता था। सम्राट हिंदू धर्म का प्रतीक था। सामान्य जनता उसे ईश्वर का प्रतिबिंब मानती थी। कहते हैं यह किला लगभग दो किमी क्षेत्र में फैला था। आज इसका खंडहर एक किमी क्षेत्र में सिमट कर रह गया है। बाकी क्षेत्र पर लोगों का कब्जा है। इसमें कुल आठ किले हुआ करते थे, चार छोटे व चार बड़े। एक हजार साल पहले गंगा नदी किले के एक किनारे से होकर जाती थी। किलों के बीच में स्नानगृह के लिए ताल था। किले की खुदाई से भारत के स्वर्णिम प्राचीन इतिहास की परतें खोली जा सकती है। सम्राट जयचंद देव के पितामह के शासनकाल में कन्नौज के विशाल साम्राज्य की सीमा पश्चिम में इंद्रप्रस्थ, दिल्ली, सूकक क्षेत्र, सोरों, पूर्व में कौशिक प्रयाग, बनारस, काशी, कौशल, अवध, मगध, पटना, गया तथा बंगाल के सेन राज्य तक, उत्तर में हिमालय श्रृंखला तथा दक्षिण में कलचुरी एवं बुंदेलखंड प्रदेश था। इतने विशाल साम्राज्य का अधिपति जयचंद्र देव हिंदुत्व का पोषक, भारतीय कला एवं संस्कृति का संरक्षक था। सक्षम राजनीतिज्ञ सम्राट जयचंद्रदेव महाराजा जनक की तरह नीतिज्ञ एवं राजनीतिज्ञ तो थे, परंतु शायद कूटनीतिज्ञ न थे। एक राजनेता व शासक के रूप में वह उत्तर भारत के सर्वश्रेष्ठ एवं महान सम्राट थे। जयचंद्र देव की निजी सेना में नियमित तीन लाख घुड़सवार, पाँच हजार हाथी थे, जो सम्राट के शिविर में सदा उपस्थित रहते। पूरे राज्य में सम्राट ने बाड़े व चौकियां बनवाई थी, जो सुरक्षा कार्य सैन्य रख रखाव करती थी। राज्य की सीमाओं पर विशेष निगरानी चौकियां थीं। उसकी सेना में आल्हा उदल तथा लाखन देव जैसे वीर सेनापति थे। सम्राट की सेना का सेनानायक आल्हा था, जिसमें सौ हाथियों का बल था। उदल अश्व सेना का सेनापति था, जबकि पैदल सेना का सेनापति लाखन देव था। महान युद्धवीर बलिदानी सम्राट जयचंद देव एक वीर योद्धा थे। चंदवार में ग्यारह सौ चौरानवे में सम्राट ने मोहम्मद गौरी का सामना किया था।
भयंकर युद्ध हुआ। सम्राट लगभग विजय की स्थिति में था। एक घातक तीर उसकी आंख में लगा और हाथी से गिरकर युद्धभूमि में ही वह वीरगति को प्राप्त हुए। सम्राट ने अपने साम्राज्य की खातिर न तो संधि की थी और न समर्पण। जयचंद राष्ट्रनायक के रूप में भारतीय धर्म और संस्कृति को इस्लामी प्रभाव से रोकने हेतु युद्ध के लिए तत्पर हुए थे। न तो वह पृथ्वीराज की तरह मैदान से भागे और न ही कैद हुए और न ही अपमानित। अगर राष्ट्रहित में उसने मुहम्मद गौरी के खिलाफ पृथ्वीराज का साथ नहीं दिया तो वो गद्दार कैसे हो गए? उन पर आरोप है कि जयचंद ने ही मुहम्मद गौरी को आमंत्रण दिया था। प्रसिद्ध इतिहासकार डा. सरकार के अनुसार इतिहास में ऐसा कोई प्रमाण नहीं है। असल में हम हिंदुस्तानियों में यह सबसे बड़ी कमी रही है कि हम बिना साक्ष्य किसी को भी गद्दार कह देते हैं। जयचंद देव गद्दार नहीं, एक सच्चा राष्ट्रभक्त था। भारत की पहचान यहाँ स्थित किलों, महलों, मंदिर आदि अनेकों स्मारकों से है। हमें इन ऐतिहासिक इमारतों को पर्यटन के लिए खोलने की व्यवस्था करनी चाहिए। पर्यटन बढ़ने से न केवल रेवेन्यू बढ़ेगा बल्कि लोगों को अपने स्वर्णिम इतिहास की जानकारी से गर्व भी होगा।